नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। आज का पंचांग रहेगा 20 अक्टूबर 2020 मंगलवार का दिन है और अश्विनी मास शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि और नक्षत्र है अनुराधा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट से लेकर बारह बज के सैंतीस मिनट तक रहेगा और आज का जो सूर्य उदय होगा वह सुबह छः बजकर इक्कीस मिनट पे होगा और आज का जो अशुभ समय होगा वह शाम चार बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर बावन मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करे, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि वालों, आज धन तो आएगा लेकिन थोड़ी सावधानी भी बरतनी चाहिए। मिथुन राशि वालों, आज के दिन कई मौके आपको मिलेंगे। आज का दिन न तो ज़्यादा अच्छा है और ना ज़्यादा बुरा है। वैसे तो आज के दिन कई मौके आपको आगे बढ़ने के लिए जो काम आपके काफ़ी समय से अटके हुए थे वो कार्य आज के दिन पूरे होते हुए नजर आएंगे। मिथुन राशि वालों, इसके साथ आपको अपने कार्यों में सफलता के योग बने हुए हैं, लेकिन आज के दिन आपको पैसे की तंगी झेलनी पड़ सकती है और किसी के उधार कर्जा किसी को ना दें और ना ही लें, और जो कर्ज लिया है आपने उसको उसको मतलब देने के लिए आपको टेंशन रहेगी। ये परेशानी आपको परेशान कर सकती है आज के दिन मिथुन राशि वालों। और आज के दिन निवेश ना करें, यदि करना ही पड़े तो सोच समझ कर करें और आज के दिन किसी पर भी भरोसा ना करें क्योंकि कोई आपसे विश्वासघात कर सकता है। और आज के दिन आपको स्किन संबंधी समस्याएं झेलनी पड़ सकती है या थोड़ा पेट की समस्या, घुटनों में दर्द आपको परेशान कर सकते हैं। यहाँ पर स्वास्थ्य का थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा क्योंकि अभी मौसमी बुखार या वायरल बुखार संबंधी या सर्दी जुकाम छोटी मोटी चीज़ें आपको परेशान कर सकती है, इसलिए अपने स्वास्थ्य का ध्यान दें। अपने स्वास्थ्य का और अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान दें क्योंकि स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता रखने की बहुत आवश्यकता रहेगी। आज आप अपने परिवार के साथ कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं या प्लानिंग बना सकते हैं। इससे आपके घर में खुशी का माहौल रहेगा और आपके बच्चे भी आपकी आज्ञा का पालन करते नजर आएंगे और आपके कार्य क्षेत्र में आपके माता-पिता भी साथ खड़े दिखाई देंगे। किसी पुराने मित्र की वजह से आप आपके कार्य में लाभ दिखाई देगा। कोई पुराना मित्र आपका सहयोग देता हुआ दिखाई देगा। और आज के दिन मिथुन राशि वालों, आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन भी मिल सकता है, जिसकी वजह से आपका थोड़ा मन प्रसन्न दिखाई देगा और गुप्त शत्रु आपको परेशान कर सकते हैं। इसलिए आपको सतर्क रहने की ज़रूरत होगी क्योंकि वो आपके काम से जलते हैं, उनको जलन होती है। आप आगे बढ़ते हैं और वो आपसे पीछे हो जाते हैं तो थोड़ा उनको जलन हो जाती है, इसलिए सतर्कता बनाए रखें। हो सकता है कोई नुकसान ना कर दें आपका। और आज के दिन मिथुन राशि वालों, आपको अपने जीवन साथी का पूरा सहयोग मिल रहा है। वह आपके कार्यक्षेत्र में काम करते हुए आपके साथ दिखाई देंगे।
उनका सपोर्ट आपके लिए बहुत मायने रखता है, क्योंकि आपके हर कदम से कदम मिला के चल रहे हैं और जीवन साथी के कारण आपके कई पेंडिंग काम भी पूरे होते नजर आएंगे, समय पर पूरा करते नजर आएंगे। लव पार्टनर का भी काफ़ी अच्छा ध्यान दे रहे हैं, उनके साथ भी बेहतर तालमेल बना के चल रहे हैं, एक दूसरे को समझने की कोशिश कर रहे हैं और जो एक दूरियां बनी हुई थी उस दूरियों को मिटाने में लगे हुए हैं। तो मिथुन राशि वालों, आपके करियर में उच्च पद की प्राप्ति, बड़ा प्रमोशन के भी योग बनते हैं, लेकिन मेहनत करके तभी मिलेगा। जब तक मेहनत नहीं करेंगे, अपने काम को पूरा नहीं करेंगे, इन चीज़ों से आपको कामयाबी नहीं मिल पाएगी। अपने स्टाफ के लोग, अपने बॉस के लोगों को के साथ बेहतर तालमेल बना के रखना है। करियर को लेकर जो जातक उत्साहित हैं एक नई जॉब को लेकर, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि नई कंपनियों में ट्राई करना चाहिए और अप्लाई करना चाहिए, फॉर्म भरना चाहिए, ताकि उनका आने वाला समय बेहतर रहे। तो कोशिश तो करनी पड़ेगी मिथुन राशि वालों, तभी धन आएगा। तो आज के आपका जो शुभ रंग रहेगा वो आसमानी कलर रहेगा और आपका भाग्य साथ निभा रहा है और रहेगा 85%। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।